congress ने चुनाव आयोग पर एक बार पार्टी का पक्ष लेने का आरोप लगाया है। आचार संहिता उल्लंघन के 8वें और 9वें मामले में चुनाव आयोग से क्लीन चिट मिल गई है। इसमें गुजरात के अहमदाबाद में कथित रोड शो और कर्नाटक के चित्रदुर्ग में भाषण जैसे मामले शामिल हैं। इस मसले पर हमारी संवाददाता प्रीत किरण ने congress के राष्ट्रीय प्रवक्ता जयवीर शेरगिल से विशेष बातचीत की।
congress प्रवक्ता जयवीर शेरगिल हैं मेरे साथ, उनसे बात करते हैं। सर, आज चुनाव आयोग ने एक बार फिर से प्रधानमंत्री modi को क्लीन चिट दे दी है, कैसे देखते हैं आप इसको?
देखिए, चुनाव आयोग ने इस देश में एक संदेश भेजा है कि इस देश में दो संविधान दो कानून हैं। एक संविधान modi और अमित शाह जी के लिए और दूसरा संविधान और कानून विपक्षी दलों के लिए। <coughs> चुनाव आयोग से कि इन फैसलों से जनता का इस चुनावी जो लोकतांत्रिक प्रक्रिया चल रही है इसमें विश्वास नहीं हटना चाहिए। चुनाव आयोग को एक एम्पायर का रोल निभाना चाहिए, भाजपा के 12वां खिलाड़ी बनके उनके लिए फील्डिंग नहीं करनी चाहिए। congress पार्टी की याचिका सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है और हमें पूरा विश्वास है सुप्रीम कोर्ट आने वाले चुनाव के लिए एक इलेक्टोरल रिफॉर्म के लिए एक जजमेंट देगी और जनता का जो विश्वास है संविधान में वो नहीं हिलने देगी।
केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि राहुल गांधी तमाम बातें करते थे कि चौकीदार चोर है उसको लेकर, लेकिन आज अनकंडीशनल जो है माफ़ी मांगनी पड़ी सुप्रीम कोर्ट में।
श्री राहुल गांधी आज भी अपने बात पे अटल खड़े हैं कि राफेल में हुआ है घोटाले का खेल <coughs> और चौकीदार ही चोर है। 23 मई के बाद जब यूपीए की सरकार आएगी राफेल घोटाले में जांच भी होगी, क्योंकि भाजपा भ्रष्टाचार मुक्त नहीं, जांच मुक्त पार्टी है। राहुल गांधी ने माफी मांगी है इस बात की कि सुप्रीम कोर्ट को उस नारे से नहीं जोड़ना चाहिए। राहुल गांधी ने इस देश को दिखाया उनमें वो एक सच्चे नेता हैं और नरेंद्र modi एक झूठे नेता हैं जो आज भी लोगों को गुमराह कर रहे हैं कि राफेल घोटाले में सुप्रीम कोर्ट ने एक क्लीन चिट दे दी है, जबकि रिव्यू पिटिशन पेंडिंग है, जेपीसी शुरू नहीं हुई। राहुल गांधी ना तो जनता की अदालत से भाग रहे हैं, ना कोर्ट की अदालत से भाग रहे हैं। नरेंद्र modi जनता की अदालत से भाग रहे हैं, राहुल गांधी से जो बहस की चुनौती है उससे भाग रहे हैं। जेपीसी जो सदन में हमने मांग की थी उससे भाग रहे हैं। कोर्ट में रिव्यू पिटिशन की सुनवाई नहीं होने दे रहे। तो कौन घबरा रहा है? राफेल के खेल से जो जांच है उससे ही घबराई थी modi शाह की जोड़ी, तभी तो रातों रात ही सीबीआई तोड़ी। ये वास्तविकता जनता जानती है।
तो ये कहा जा रहा है congress की ओर से कि कहीं ना कहीं जो है जो आरोप लगाए जा रहे हैं bjp की तरफ से वो झूठे हैं और राहुल गांधी ने जो अब माफ़ी मांगी है वो केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट को बीच में लाने के लिए। कैमरा पर्सन अनिल कपूर के साथ प्रीत किरण सिंह, A1TV Delhi.